आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जब भी आप यहाँ पर फेसबुक मैसेंजर ओपन करते हैं और यहाँ पर अपना जो अकाउंट है वो टू स्टेप वेरिफिकेशन रखते हैं गाइस, जब आप ऑन करने की कोशिश करते हैं, जब आप टू टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन करते हैं तो यहाँ पर गाइस आपको ऐसी प्रॉब्लम आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको बोलता है you can't make this change at the moment, ऐसा बोलता है। तो ये आपको क्यों प्रॉब्लम आती है और इसे कैसे फिक्स करना है बताऊंगा। तो इस वीडियो को ज़रा भी स्किप मत कीजिए और ध्यान से देखिएगा। अगर आप स्किप करेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ, अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन कर पाएंगे, इजीली ऑन कर पाएंगे। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारी वीडियोज़ आपने देखा होगा, उसमें बहुत सारे लोगों ने बोला होगा यहाँ पे बैक में क्लिक कर दीजिए बल्कि, जिससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी आपकी, लेकिन फिर भी नहीं होती। और यहाँ पर कोई वीडियो में बोलेगा कि यहाँ पर इसे होल्ड करके आई बटन में जाकर क्लियर कैच क्लियर डाटा करने के लिए बोला होगा, स्टोरेज में जाकर अनइंस्टॉल करने के लिए बोलते हैं, कोई कोई बोलता है अपडेट करने के लिए, फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती। लेकिन मैं ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आप easily two factor authentication on कर पाएंगे और आपको ऐसी प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगी बार बार। तो आपको क्या करना होगा गाइस, आपको इंस्टाग्राम इंस्टॉल करना होगा और इसके अंदर आपको लॉगिन करना होगा। इंस्टाग्राम में आ जाना है आपको, अगर आपने फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको प्रोफाइल में आ जाना है आपके, फिर यहाँ पर आपको थ्री लाइन्स पे क्लिक कर लेना है, सेटिंग एंड प्राइस में आ जाना है। फिर यहाँ पर आपको क्या करना है, अकाउंट सेंटर में आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में आ जाना है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, इसके अंदर आ जाना है। फिर यहाँ पर आपको फेसबुक को यहाँ से लिंक कर लेना होगा गाइस, अगर लिंक नहीं होगा तो। यहाँ पर मेरा ऑलरेडी लिंक है, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, लिंक कर लेना होगा। फिर यहाँ से आपको वेरीफाई कर लेना है पासवर्ड डालकर, जिससे गाइस लिंक हो जाएगी फेसबुक आईडी आपकी, जिससे आप इजीली यहाँ पर इंस्टाग्राम से वेरीफाई कर पाएंगे। अगर इंस्टाग्राम से अगर आप वेरीफाई कर देते हैं तो आप यहाँ पर फेसबुक से भी वेरीफाई हो जाएंगे और आपको ऐसी प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो ऐसा करके आप इजीली प्रॉब्लम को सॉल्व कर। और ये जो प्रॉब्लम आती है गाइस, ये दरअसल जब आप अपना डिवाइस चेंज करते हैं तब आपको ऐसी प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पर आप कुछ दिनों तक यूज़ कीजिए, इसके बाद आपको ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और यहाँ पर लिंक कर लीजिए आपका फेसबुक इंस्टाग्राम से, और वहाँ से पासवर्ड डालकर आप वेरीफाई कर लीजिए, जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना तो लिए thank you very much.